नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन और आपका स्वागत करती हूँ सत्ता संग्राम में राजनेतिक विश्यशक अनेल लोड़ा जी के साथ इस समय देश में लोकतंदर के सबसे बड़े पर्व यानि की चुनाव की धूम है लोकसबाचुनाव के लिए सभी राजनितिक गलों ने अपनी पूरी ताकत जोगती है चुनाव का रण जीतने के लिए तरकश से हर तरे के तीर का इस्तिमाल हो रहा है कभी जनता को लुभाने के लिए वादों के बान चल रहे हैं तो कभी आरोब प्रत्यारोब के तीर एक एक सीट के लिए रणनीती बन रही है राजिस्थान की राजीती में भी एक उलट फेर इस समय चर्चा का विश्या बना हुआ है बीजेपी छोड़कर अपनी नई पार्टी बनाने वाले खीमसर विधायक हनुआन बेनिवाल एक बार फिर गट बंदन के बहाने बीजेपी के खेमे में आ गए हैं पूर्ष स्रियम वसुंदरा राजेजे 36 का आखना रखने वाले खीमसर विधायक हनुआन बेनिवाल ने विधाल सभा चुनाव से पहले नई पार्टी के सहारे तीसरा मोर्चा बनाने का भर्चक प्रयास किया लेकिन सफल नहीं हो पाई एक बार फिर भाशपा के साथ हनुआन बेनिवाल की कदम ताल क्या रंग लाएगी ये जानते हैं राजनेतिक विश्यशक अनेल लोडा जी से अनेली करीब तीन महिने पहले हनुआन बेनिवाल की बोतल और घंशाम तीवारी की बासुरी एक साथ एक मंच बर दीखी थी और बासुरी ने तो हाथ का साथ ले लिया है और बोतल में कमल बंद हो गया क्या कहें गया कि जी बानसुरी कि वो सुर नहीं निकला जिस तुर की उमीद गंशाम जी को थी क्योंकि बासुरी को हाथ में होना जरूरी है सुर निकालने के लिए सिर्फ फूख जरूरी नहीं है यह बात अगर उन्जे शाथ पहले समझ आती जा ती महिने पहले ऐसा कुछ हो चुगा होता हां या पार्टी नहीं बनती हां जी तो कोई बात नहीं लेकिन देर आया दुरस्त आया बानसुरी तो अब हाथ में चली गई हाथ के पास है बानसुरी अब लोगस्वा चुनाव में हाला कि उचुनाव नहीं लड़ रहे लेकिन उनकी जो राजनितिक पकड़ भी है और समझ भी है जी राजनितिक बड़ा लंबा अनुभव है बैर सिंग शेकावत के साथ रहे उनके ज़त्तक पुत्र की तरह है तो जहां तक हर्मान बेनिवाल की बात है दोनों संयोग वश्च एक साथ हुए थे क्योंकि ने तो तुझे कोई ठोड नहीं मुझे को और नहीं वाला खिस्सा था अब दोनों एक मंच पर हो गये लेकिन अंशाम जी के आने से ने तो बेनिवाल को को फाइदा था ने बेनिवा कि जिस वर को एड्रेस करते हैं समाज का जो वर्क उनकी बास सुनता है यह का ब्रह्मान समाज के लावा नहीं वो बहुत अलग किसम के लोग है जी ब्रहमान की बात जाती की आदार पर नहीं कहरा में बास जो गंशाम जी का टेंपरामेंट था और रहा जिंदगी भर और जो इसका मोड़ा संपरेंडी है हनमान मेनिवाल का उनमें 36 का अंगणा है दिन रात का अंतर है लेकिन फिर दोनों समयों को शेक मंज पे हो गए थे अब फिर अपनी अपनी जगे चले गए वह उदर और यह इदर से बीजेपी के साथ चले गए हनमान मेनिवाल पहले वो कॉंग्रेस में बात जी थी को चूरूग पर एक सीट उनको देना चाहरी थी कॉंग्रेस पर प्रत्याशी वही होते जो मंडेलिया जो अभी चुनाव लड़ रहे हैं पस सिंबल दूसरा हो गया था तो वो मुस्लिम प्रस जाट वोटों से जीच सकते थे यह कॉंबिनेशन बन सकता था लेकिन हर्मान में निवाद खुद लड़ना चाहते थे और नागौर की सीटी चाहते थे कॉंग्रेस नागौर की सीट को चोड़ने को तयार नहीं थी जो थी मिर्दा ने विधान समचनाव में बहुत महनत की थी पूर सांसर भी हैं वो और इंडिया बुल्स की घराने से आती हैं तो वो ताकतवर घराना भी देश का है और मिर्दा परिवार की सरश्य हैं जिस मिर्दा परिवार ने छे दशक तक नागौर की राजिती में चाहे रामनिवास मिर्दा का परिवार हो चाहे नाजुरा मिर्दा का परिवार हो शाठ साल तक लगबख नागौर की राजिती में वो चाहे रहे और खास बात ये कि 1977 के चुनाओं में पूरे उत्तर भारत में दो सीटें जीती ही कॉंग्रेस ने पूरे उत्तर भारत में उत्तर प्रजेश, बिहार, मद्य प्रजेश, पंजाब, हर्यानारा रायस्तान, शत्त अब अपनी पार्टी से बोतल के चुनाओं चिन से चुनाओं रने जा रहे हैं, भाजपा मिशन 25, मिशन 25 करई दी, पिसले चुनाओं में उसके 25 के 25 सांसे जीत के आये थे, तो मिशन 24 पे आगी स्वेम पार्टी कमल के निशान के साथ तो, ठीक है कहने को कहलेंगे कि हमारे अपने हैं, पर अगर जीत गया है मानलो बाइदवे, और हो सकता है कि वो ऐसी परिसी बने कि मोदी की जगे, दूसरा गटबंदर मनला उसके साथ चले आए, तो क्या कर सकते हो आप, तो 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 इसलिए वो एक इंडिमेनेंट अलग पार्टी हो गई, अब भाजपा जो अजमेर के सांसरते केने मंतिर थे, उनका इंडन हो गया था, दोनों सीटें भाजपा गवा बैठी थी, सीटें ही नहीं गवा बैठी थी, बलकि उन सीटों के अंदर आने वाले आठ के आठ विदानसवा शेतों में पराजित हो गई थी भाजपा, इस पराजए के बाद भी लोकसभा चणाओं में भाजपा ने अपने परफोर्मेंस को उप्चुनाओं केुदर निजर, पिछले विदानसवा चणाओं के सीटें के धास उपचुनाओं के नतीर के के मदेन निजर, सुधारा, और अजमेर में भी भाजपा को चार सीटें मिली, नशिराबाद, पुषकर और अजमेर शहर की दोनों सीटें, कॉंग्रेस को दो सीटों पर संतोष करना पड़ा, जबकि उप्चुनाओं में आठन सीटों पर जीती थी, और दो सीट निर्दरियों खाते में चली गई, अजमेर लोकसवाच चेतरी की, उस पर बाद में चल्चा करेंगे, हम हन कंप्रमाइज में हनमान बेनी वाल देदी है, जब शुरू में भी जब उनका टिकेट रखा गया था, तो लोगों बड़ आश्चा रहे था, चार मंत्रियों हो देदी है टिकेट, पांशे हो क्यों नहीं दिया, लेकिन शायद उस वक्त ऐसा सोच के रखा गया होगा, या उनकी इंकम्बेंसी के बारे में बाजपा की आला करमान को थोड़ा संदेश था, इसलिए उनका टिकेट रोक के रखा गया, वो बहुत सरल सवाव की रक्ती हैं, मर्दुबाशी हैं, और रायस्तान में आरपीस्टी चेर्मेन रहे वे, आरपीस्टी की मेंबर रहे वे, अनुमान है, यह मैं कोई निश्चित जानकर ही आदर पर नहीं कर रहा है, लेकि मेरा अनुमान है, कि शायद या तो उनको कहा गया होगा, या नहीं कहा गया होगा, तो भी शायद भाजपा अला कमान, दोजार बीस में राजपा का जब चुनाव हो, तो एक सीट भाजपा जीज सकती है, तो शायद उनसे ये कहे, ताकि उनके समर्थक हनमान मेनिवाल का साथ दें, कि उनको राजसामा में बेज दिया जाएगा, अब वाजपा तो किया सकता है, निभाए जाए निभाए जाए, निभाए जाए, दोजार बीस में पता लगए, लेकि मुझे लगता उसक और वल लाभाए जाए, जो शायचे ये लगat लगा जासे लागए, दो शायचे लिए, समर्थक हैं, राजपा के समर्थक है और प्रकार को अब लगा है, ऊब निभाए जेंकि वह उनको बेल्स लिए इसलिए ये के समर्थक हों को जो धक्का लगा है जी शटका लगा पार्टी के कारेकरता हो भी लगा है क्योंकि मैं यह खास तौर पर बिन दर्शे को बताना चाहता हूं भाजपा कारेकरता जायतर वनिकवर्ग है जायतर ब्रामन बनिये इस कास चाते हैं बीजेपी के साथ और हनुमान बेनिवाल की जो मोडस अपरेंडी है हनुमान बेनिवाल के साथ जो नौजवान जाट लगे हुए हैं बहुत उस्साही हैं बहुत तेजी से काम करते हैं बहु बहुत अंतर है इसलिए भाजपा के नागौर के समर्थकों को कारेकरताओं को वोटर्स को बोतल में बंद होने में काफी जोर आएगा और भाजपा के सामने बड़ी चुनोती होगी कि वो हनमान बेनिवाल को अपने वोटर शिफ्ट कर पाए चले अनिल जी मुझे एक बात ब में मौजूद थी लेकिन जब इतना बड़ा एक अपन कहसे अतने अगटबंधन था भाजपा का वो नदारत थी उसका रिक्रम से हनमान बेनिवाल ने अशोग गेलो जो मुख्यबंसी आज और पहले मुख्यबंसी थी वसुन राजे दोनों के खिलाफ क्या-क्या नहीं का अगर वो रिकॉर्डिंग उठा के देग ली जाए तो शायद भाजपा के लोगों को इस बात पर शर्मिंद के उनलेकर हम इनके सा और वसुन राजे के सबसे निकटस्त वक्ति को सबसे विश्वस्त वक्ति सी आर चोध्य को टिकेट कार कर बली का बकरा बनाकर उनकी जगे हनमान बेनिवाल को चुनाव लड़वाया जाए उन्हीं की खिलाफत करके शायद जब हनमान बेनिवाल पार्टी से अलग हुए थ जी बिल्कुल थी और उसके बाद भी पूरी राजनी थी उनकी एंटी वसुन राजे थी पांस साल सरकार में जब तीन वसुन राजे मुख्यों थी तो पूरा खिलाफत की इनोंने और देखिए एक तो शेर है कि दुश्मनी जम के करो पर इतनी गुंजाईश रहे फिर कभ पार्टी क्या फैंसला है उन्होंने मान लिया हाला कि जो प्रदेश अद्यक्षा मदनलाल सहली ने कहा है कि राजे जी ने सहमती देदी है उनसे बात हो गई है लेकिन ऐसा लगता है यह बात वसुन राजे कहें जारा अच्छा होगा उनकी तरह सभी तक कोई बयान नहीं आ पर हैं मैं इस परस करा चाओंगा कोई कोई बहुत बड़ी पॉलिटिकल फॉलइंग नहीं है जिसकी वैसे वह इस पत पर है लेकिन वो समय के अनुकूल परिस्थिदी के अनुकूल पार्टी की जरुत के अनुकूल बोल सकते हैं इसलिए इस पत पर हैं जी क्या माइने है इस बात के राजे के इतना बड़ा जो खिलाफ थे पार्टी से इस लिए इतना उन्होंने बोला उनके लिए क्या लगता है कि राजे की जो राज़नीती है कहीं देखिए वसुन राजे तो बड़ी निता है राजस्तान की इसमें कोई दो रहा है नहीं और उनकी अपनी फॉलोइंग भी है उनका अपना सम्मोहन भी है इससे कोई इंकार करे तो वो सत्ते को जुटला रहा है लेकिन उन्होंने पार्टी के बीतर मुख्योंति रहते समय जि और उनके आगे कोई कुछ बोलने की स्थिति में नहीं था आला कमान को आख दिखाने की वज़े से आला कमान अब जब लोकसवाद चुनाओं में आपको ध्यान हो हमने पहले भी कहा था कि जब लोकसवाद चुनाओं होंगे विदान सवाद चुनाओं में आला कमान पूरी प्रकाश जावडेकर सब कुछ कर रहे है और चंदेशेकर जी कर रहे है संगर्टन के महामंत्री और बाकी भी दिली से सारी कारवे संचालीज हो रही है तो इसलिए धीरे-धीरे करके पार्टी में यह तो नहीं कह सकता कि हाशिय में ले आए जाएगा वसनुराजे को वो संब प्रशिक्षित रहती हैं निश्टावान रहती हैं इसलिए उनका मान संबानёए लेकिन जो पब्लीग एवसनुराजे की है काफी और उस पब्लीग ऑपीनियन को मोदी के प्राथी पब्लिक ऑपीनियन और शेडउ करेगी यह भरोसा आल्वकामान को है।